मनुष्य ही एक ऐसा प्राणी है जिसे ईश्वर ने अपने दुख सुख के भावों को, अपनी आशा, अपनी निराशा को प्रदर्शित करने के लिए वाणी को एक सशक्त माध्यम के रूप में प्रदान किया है। आपकी वाणी किसी के जीवन में उत्साह भर सकती है, किसी को नया जीवन दे सकती है, वहीं किसी के मन को आहत कर सकती है। अतः हमें क्या बोलना है, कहाँ बोलना है और कब बोलना है, बोलने से पहले सोचना आवश्यक है कि असमय और अनुचित समय पर बोलना हमारे लिए और दूसरों के लिए भी कष्टकर हो सकता है। जीवन में हम हमेशा खुद को ऐसी स्थितियों में पाते हैं जब हमारा अपनी वाणी पर नियंत्रण नहीं रह पाता। कभी हम कुछ ज़्यादा बोल जाते हैं, कभी कुछ ऐसा बोल जाते हैं जो हमें नहीं बोलना चाहिए और बाद में हमें इसका पश्चाताप होता है, जो हमारे लिए नहीं दूसरों के लिए भी कष्टकर हो सकता है। अतः शब्दों पर नियंत्रण और शब्दों का चयन बहुत ज़रूरी है कि एक बार मुँह से निकले हुए शब्द वापस नहीं लिए जा सकते। अतः ध्यान रखें कुछ स्थितियों का जहाँ बोलने से पहले सोचना आवश्यक है। जिस विषय पर ज्ञान नहीं उस विषय पर अधिक ना बोलें। जब हमें किसी विषय पर पूर्ण ज्ञान ना हो या हमारा ज्ञान अधूरा हो, उस जगह पर हमारा बोलना अनुचित होता है, हमको सुना ना जा रहा हो। यदि आप दूसरों के इस भाव को या इस बात को नहीं समझ पा रहे कि सामने वाले को आपको सुनने में ज़रा भी रुचि नहीं है, वहाँ कभी ना बोलें। जब क्रोध में हो तो कभी ना बोलें। ऐसे में हमें हमारी जिह्वा पर नियंत्रण नहीं होता, में हमें इसका पश्चाताप भी होता है। तो जब हमारी भावनाएं किसी तरह से आहत हों तब भी हमें सोच समझकर शब्दों का चयन करना चाहिए या अपनी वाणी को मुखरित करना चाहिए। में बोलने से बचें। ऐसी भीड़ जो केवल कई तरह के लोगों का जमघट है, वहाँ बोलने का अर्थ केवल ध्वनि प्रदूषण फैलाना है, जहाँ आपकी आवाज़ केवल एक दूसरे के साथ राहत पैदा कर रही है। ना समझ व्यक्ति के सामने बात करने से भी बचें। व्यक्ति में सोचने समझ सोचने समझने की शक्ति ही ना हो, उसको समझाना अपने शब्दों को व्यर्थ करना है, या कि वहाँ बोलना आपके लिए बेमायने होगा। ध्यान रखें, आपकी कठोर वाणी किसी को आघात पहुँचा सकती है, आपका अल्प ज्ञान को गुमराह कर सकता है। अतः कोशिश करें कम बोलें, सार्थक बोलें और सटीक बोलें।